गंगा में मिलने वाली नदियों में से यमुना सबसे बड़ी सहायक नदी है यमुनोत्री ग्लेसियर से निकली यमुना का 1370 किलोमीटर की दूरी तई करने के बाद प्रयाग राज में गंगा से संगम होता है अपनी इस यात्रा में यमुनाद देश की राजधानी दिल्ली से गुजरती है जहां लगभग 2 करोड लोग इस पर आश्रित है यहां प्रते दिन 327 करोड लीटर स्यूज जनरेट होता है जिसमें से 276 करोड लीटर स्यूज का प्रते दिन ट्रीटमेंट किया जाता है नमामी गंगे अभियान के अंतरगत जब गंगा की निर्मलता और अविरलता के लिए समगर योजना बनाई गई तो उसमें यमुना के स्वच्चता की आवशकता को भी प्रात्मिकता दी गई और दिल्ली जलबोड के साथ मिलकर यमुना की निर्मलता के लिए सीवरेज प्रबंधन का विस्तरित रोड मैप तयार किया गया इसके अंतरगत दिल्ली को बारा ड्रेनिज जोन्स में बाटा गया है इनमें ओखला, रिठाला, शाहदरा और नजवगड प्रमुक हैं ओखला जोन में 6 STP हैं, जिनमें से फेज 5 और 6 के 7 करोड लीटर प्रति दिन और 14 करोड लीटर प्रति दिन के 2 STP काम कर रहे हैं यहां नमामी गंगे अभियान के अंतरगत फेज 1, 2, 3 और फेज 4 के पुराने STP की जगा 56 करोड लीटर प्रति दिन की क्षमता के नए STP का निर्मान किया जाएगा शाहदरा जोन के कोंडली में फेज 4 का 20 करोड लीटर प्रति दिन का STP कार्यरत है यहां नमामी गंगे अभियान के अंतरगत फेज 1, 2 और 3 में 20 करोड लीटर प्रति दिन के 3 नए STP का निर्मान प्रस्तावित है इसके अलावा K4 में राइजिंग में का रिहाबिलिटेशन और साथ ही K1 के सिवर नमबर 4, K2 के सिवर नमबर 5 में ट्रंक सिवर का रिहाबिलिटेशन भी किया जा रहा है Drainage Zone रिठाला में 18 करोड लीटर प्रति दिन के STP का रिहाबिलिटेशन और अपग्रेडेशन किया जाएगा और साथ ही वहां R1A में ट्रंक सिवर का और R1B में राइजिंग में का रिहाबिलिटेशन भी किया जा रहा है आज 1656 करोड की लागत की इन सभी परियोजनाओं के साथ 65.24 करोड की लागत से स्विक्रित छतरपुर में 2 करोड लीटर प्रति दिन के 9 Decentralized STP के निर्मान की परियोजना का भी माननिये केंद्री मंत्री और माननिये मुख्य मंत्री द्वारा शिला न्यास किया जा रहा है इनकी अतरिक्त यमुना प्रदूशन को कम करने के लिए नमामी गंगे के सहयोग से कोरोनेशन पिलर में 32 करोड लीटर प्रति दिन का STP और पेरिफेरल स्यूवर का रिहाबिलिटेशन का कार्य नए STP का निर्मान और नजबगर ड्रेन के कमांड एरिया में STP का निर्मान प्रमुक हैं। दिल्ली के बहतर भविश्य और यमुना की स्वच्छता के लिए नमामी गंगे अभियान एवं दिल्ली सरकार द्वारा इस दिशा में किये जा रहे साजहा प्रयासों से भविश्य में यमुना भी अवश्य ही अविरल और निर्मल बहेगी।